हेलो ऑल एवरीवन, फिर से स्वागत है आप लोगों को इस वीडियो में। फ्रेंड, इस वीडियो में मैं आज दिखाएंगे आप लोग एक यूट्यूब के लिए, एक यूट्यूब वीडियो के लिए कैसे एक अच्छा खासा thumbnail edit कर सकती है, यानी कि एक अल्ट्रा Hd thumbnail को कैसे एडिट कर सकती है। सो अल्ट्रा Hd thumbnail को एडिट करने के लिए आप लोगों को प्ले स्टोर में जाके दो एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना है। इन ऐप का नाम आप लोगों को दिखाता हूँ। एक है पिक्सल लैब, ये देख रहा है ये पिक्सल लैब, ठीक है। पिक्सल लैब को इंस्टॉल कर लेना है। और दोनों जो दो नंबर में जो ऐप आता है वो बैकग्राउंड इजर, ठीक है। बैकग्राउंड इजर प्ले स्टोर में, ये दोनों ऐप प्ले स्टोर में अवेलेबल है, आप लोग जाके इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद आप लोगों को ये बैकग्राउंड इजर जो एप्लीकेशन दिख रहे हैं इसको ओपन कर लेना है, ठीक है। ओपन करने के बाद पहला आप लोगों को एक काम करना है, लोड ए फोटो, फोटो को चूज़ करना है, फोटो को चूज़ करना है। तो चलिए मैं मेरा जो गैलरी में जो फर्स्ट फोटो है उसको चूज़ कर लिया, ठीक है। आप लोगों को पहले इसको क्रॉप करना है, कितना लेना है, कितना साइज में रखना है, इसको क्रॉप कर लेना है, ठीक है। क्रॉप करने के बाद आपको डन कर देना है। डन करने के बाद इसका जो बैकग्राउंड का जो फोटो देख रहे हैं, बैकग्राउंड में जो भी कलर कुछ देख रही है, ठीक है, इसको पहले इजर करना होगा। इजर करने के लिए पहले आप लोग को राइट साइड में जूम ऑप्शन देख रहे हैं, जूम करना होगा, ठीक है। पहले आप लोग एक काम कर सकते हैं, जूम नहीं करके ऑटो में ऑटो में क्लिक करो, लेफ्ट साइड में ऑटो ऑप्शन है, ऑटो में क्लिक करो। क्लिक करने के बाद ऐसे फोटो का ऊपर रखो, रखने के बाद छोड़ दो, ठीक है। ऐसे ही बार को फोटो का ऊपर रखो, ऐसे। चलिए मैं थोड़ा सा आप लोगों को जल्दी करने के लिए थोड़ा सा अच्छा खासा नहीं हो रही है, ठीक है। ऐसे ही आप लोगों को करना है। मैं आप लोगों को थोड़ा छोटा सा एग्जांपल दिख रही है। ऐसे जो फोटो का जो बैकग्राउंड है इसको इजर कर लेना है, ठीक है। इजर करने के बाद आप लोगों को ऊपर में जो टिक बटन दिख रही है, टिक बटन में क्लिक करके इसको सेव कर देना है, ठीक है। ऐसे इसको सेव कर देना है। ऐसे सेव करने के बाद आपको थोड़ा होम बटन प्रेस करना होगा। होम करने के बाद ये जो पिक्सल लैब सॉफ्टवेयर बोला था इंस्टॉल करने के लिए, ये एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप लोगों को क्या करना होगा ना, आप लोगों को इधर में जो भी बैकग्राउंड का जो भी कलर दिख रहा है, ये कलर आप लोगों को चॉइस करना होगा। और ये कलर में आप लोगों का ये कलर लेना नहीं चाहती है तो आपका गैलरी सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। इसमें ऊपर में देख रही है थ्री डॉट थ्री लाइन दिख रही है या थ्री डॉट दिख रही है। क्लिक करने के बाद यूज इमेज फॉर गैलरी दिख रही है, इसको क्लिक करना है, ठीक है। इसको क्लिक करने से आपका गैलरी में जो भी इमेज है वो सिलेक्ट करना पड़ेगी, ठीक है। सिलेक्ट करने के बाद आपको इधर से इमेज का जो भी साइज है, साइज पहले आप लोगों को चूज़ कर लेना होगा, ठीक है। साइज चूज़ करने के लिए इमेज का इधर में लेफ्ट साइड में ऑप्शन जो है क्लिक करना, इमेज साइज है। इमेज साइज के अंदर आप लोगों को कस्टम है, इसको youtube thumbnail कर लेना है। youtube thumbnail करने के बाद ओके कर देना, ठीक है। ओके करने के बाद आप लोगों को इसका जो बैकग्राउंड का जो फोटो है, ठीक है, इसको पहले चूज़ कर लेना। चलिए मैं कलर चूज़ कर लेता हूँ, ठीक है।
देखिए फ्रेंड, मैंने ऐसा एक कलर चूज़ कर लिया, ठीक है। चूज़ करने के बाद उस फोटो को इसमें ऐड करना होगा, जो फोटो बैकग्राउंड इजर किया था उस फोटो को इसमें ऐड करना है, ठीक है। ऐड करने के लिए ऐसे गैलरी में जाना पड़ेगी, ऐसे ही फोटो को चूज़ करना है, कितना साइज फ्रेम साइज कितना रखना है आप लोग क्रोम कर क्रॉप करके रख सकती है, ठीक है। रखने के बाद नीचे दिख रही है टिक बटन, आप टिक कर दो। टिक करने के बाद फोटो यहाँ से हटा के उधर से चला जाएगी, ठीक है। और जाने के बाद इसको प्लेस कर देना, कौन सा प्लेस में रहेगी ऐसे प्लेस कर देना, ठीक है। ऐसे ही प्लेस करना होगा आपको अच्छा से, ठीक है, ताकि आपको इसको अच्छा लगेगा देखने के लिए, देखने को अच्छा लगेगी, ठीक है। और आप लोग को ऐसे फ़ोटो को एडिट कर देना है, ठीक है, ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद आपको और, और एक बार प्लस आइकन में क्लिक करना होगा और कुछ भी टेक्स्ट लिखना है तो प्लस आइकन में क्लिक करने के बाद टेक्स्ट ऑप्शन है, आप लोग ऐसे टेक्स्ट लिख सकती है। चलिए मैं एक एग्जांपल लिख देता हूँ। ऐसे एक टेक्स्ट लिख लिया, टेक्स्ट का जो भी साइज है ऐसे साइज देख रही है, साइज को थोड़ा बढ़ाना होगा, ठीक है। ऐसे साइज को मैंने थोड़ा ज़्यादा कर लिया और उसके बाद कलर चूज़ करना होगा, कलर कौन सा रखना चाहती है, ठीक है, आप रख सकते हैं कलर कौन सा चूज़ करना है। ऐसे चूज़ करने के बाद स्टाइल, स्टाइल में जाके इस लिखा को, इस जो भी लिखा है इसको थोड़ा अच्छा देखने के लिए थोड़ा ऐसे ही इसको क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद टिक कर देना है। टिक करने के बाद बैकग्राउंड में कुछ भी कलर रख रखने आप लोग रख सकते हैं, ठीक है। इसमें क्लिक करना होगा, बैकग्राउंड का कलर जो भी है चूज़ कर लेंगे, चूज़ कर लेना है, ठीक है। चूज़ करने के बाद इसको राउंड में करने के लिए आपको इसी ऑप्शन को क्लिक करना है, ऐसे राउंड में हो गया, ठीक है। ऐसे आप लोगों को उसके अंदर जो भी सेटिंग्स है वो सेटिंग्स कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे और भी बहुत सारा कलर है, ठीक है, बहुत सारा स्टाइल्स है, आप लोग जाके लगा सकती है, ठीक है। और इसको थ्री डी करने के लिए थ्री डी भी है, ठीक है, थ्री डी भी कर सकती है। और रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन भी लगा सकती है, मतलब रिफ्लेक्शन लगाने, लगाने के बाद इसी जो टाइप किया लिखा को, इस लिखा को देखने के बहुत अच्छा लगेगी, ठीक है। ऐसे देखिए रिफ्लेक्शन ऐड कर दिया, देखिए कितना अच्छा लगा। और इसको थ्री डी करना है, थ्री डी करने के लिए आपको लेफ्ट साइड जाना है, ए, सॉरी राइट साइड जाना है। राइट साइड जाने के बाद थ्री डी टेक्स्ट ऐसे लिखा है, थ्री डी को ऑन कर देना। ऑन करने के बाद इसको थोड़ा सा घुमा देना चाहिए, ठीक है। इसको थोड़ा सा ऐसे ही घुमा देना ताकि थ्री डी समझ आएगी, ठीक है।
ऐसे देखिए थोड़ा सा घुमा देना चाहिए। ऐसे देखिए बहुत अच्छा है, पिक्सल लैब का काम बहुत अच्छा है, ठीक है। आप लोग इस ऐप्स को इंस्टॉल करके आप लोग भी काम कर सकते हैं और आपको बहुत अच्छा आप ये जो पिक्सल लैब के अंदर बहुत अच्छा thumbnail edit करने का ऑप्शन मिल जाएगी। और उसके बाद आपको और एक ज़रूर क्या है ना, फोटो सेव करने का टाइम में इसी ऑप्शन प्लस आइकॉन निशाना दिख रही है, उसका राइट साइड में एक सेव बटन दिख रही है, ठीक है। इसको सेव एज प्रोजेक्ट लिखा है और सेव एज इमेज लिखा है, सेव एज इमेज कर देना है। इमेज करने के बाद आपको डायमेंशन में कस्टम दिख रही है, ठीक है, कस्टम नहीं रखना है, आप लोग को अल्ट्रा कर देना, ठीक है, अल्ट्रा कर देना ताकि वो जो फोटो सेव करेगी वो फोटो का जो भी रेजोल्यूशन है यानी कि <clears throat> क्लियरेंस ज़्यादा आएगी, ठीक है। और अल्ट्रा करने के बाद सेव कर देना, सेव टू गैलरी, ठीक है। <clears throat> ऐसे सेव टू गैलरी कर देना है। इधर से गैलरी में आ गया, देखिए ये फोटो का जो भी ऐसे जूम करोगे तो फोटो का जो भी, ठीक है, जो भी रेजोल्यूशन है वो नहीं पड़ेगा। देखिए कितना अच्छा रेजोल्यूशन आ गया, ठीक है। और आप लोग भी ऐसे ही ऐसे ही फोटो का जो भी वीडियो का thumbnail है ऐसे ही क्रिएट करोगे, ठीक है, बहुत अच्छा आप लोगों को मिलेगा। सो फ्रेंड वीडियो को अच्छा लगा है तो एक लाइक कर देना और एक कमेंट कर देना छोटा सा। चैनल में नया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं ऐसे ही टेक रिलेटेड वीडियो हर दिन लाता रहता हूँ और यूट्यूब का कुछ ट्रिक्स टिप ऐसे ही कुछ वीडियो लाता रहता हूँ। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।